पूरे देश में लॉकडाउन के बाद अनलॉक में जगह जगह दुकानें खुल गई हैं और लोगों का व्यापार पटरी पर आने लगा है। लेकिन पिथौरागढ़ के झूलाघाट के व्यापारी लॉकडाउन के बाद से अपनी दुकानें अभी भी नहीं खोल पाए हैं और ये व्यापारी अब दाने दाने को मोहताज हो गए हैं। आपको बता दें, झूलाघाट कस्बा जिला मुख्यालय से महज 30 किलोमीटर की दूरी पर महाकाली नदी के किनारे बसा है और झूलाघाट कस्बे में बहने वाली महाकाली नदी, जो भारत और नेपाल की सीमा को निर्धारित करती है, और महाकाली नदी पर बना एकमात्र झूला पुल जो नेपाल को जोड़ता है और भारत का झूलाघाट कस्बा जो पूरी तरह नेपाल पर निर्भर है, सारी व्यापारिक गतिविधियाँ नेपाल से ही होती हैं। लेकिन जब से भारत में लॉकडाउन लगा तब से लेकर आज तक ये कस्बा और यहाँ की सारी दुकानें बंद हैं। सात महीने का समय बीत चुका है। इन व्यापारियों के दुकानों में लगे तालों में अब जंग लग चुकी है। ऐसे में आज तक इन व्यापारियों ने जो कमाया वही सब खत्म हो रहा है। इन व्यापारियों के पास खाने को कुछ नहीं बचा।
सर, पहले बात तो मैं ये कहूँगा कि ये कोरोना काल हमारे लिए आफत काल बन चुका है। हम पिछले सात महीनों से अपने व्यापार अगरा वगैरह सब चीज़ से बंद और आजीज आ चुके हैं। जबकि ये लॉकडाउन हटा, सारे पिथौरागढ़ देखिए, दूसरी जगह देखिए, वो लोग अपने पर फिर भी निर्भर हैं, लेकिन हम सिर्फ इस नेपाल के झूला पुल पर निर्भर हैं। हमारी जो बचत थी सर, वो भी ख़त्म हो चुकी है। अब हम ये चाहते हैं कि सरकार हमें सबसे पहले जो बैंकों में हमारा ऋण है वो माफ़ कर दे, और दूसरा हम चाहते हैं कि वो हमारे लिए हमेशा पुल पर जो हमें निर्भर रहना पड़ता है। अरे कभी देश में आज चीन घात लगाए बैठा हुआ है तो वो जो है अपना मार्ग नेपाल को चुन रहा है, फिर कल के दिन वही स्थिति ना आ जाए कि ये पुल फिर बंद हो जाए, तो हमें क्यों इस पुल के भरोसे में बैठे रहना है। ये खुले बढ़िया बात है।
इसके अलावा अगर कोरोना खत्म भी होता है तो उसके बाद भी आने वाली समस्या से व्यापारी डरे हुए हैं, क्योंकि नेपाल और भारत के रिश्तों में आई खटास भी इन व्यापारियों को डरा रही है, जिसको लेकर इन व्यापारियों ने टनकपुर जौलजीबी सड़क को जल्द से जल्द बनाने की मांग की।
धरने में तो धरने का बैठने का मुख्य कारण यही है कि झूला पुल के बंद होने के कारण यहाँ व्यावसायिक गतिविधियाँ पूर्ण रूप से ठप हो चुकी हैं। जहाँ भारत एक तरह से अनलॉक हो गया, यहाँ पूरी तरह से अभी भी व्यापारिक गतिविधियाँ लॉक हैं पूरी तरह से। व्यापार पूर्ण रूप से बंद हो चुका है। हमारा बैठने का मात्र एकमात्र तत्काल जो उद्देश्य है, पहले प्रमुखता हमारी मांग है कि सात महीनों से हम अपनी जेब खर्च से जितनी बचत से अपना खर्चा चला रहे थे, वो सारा खर्चा हमारे पास खत्म खत्म हो चुका है। सरकार हमें कुछ मुआवजा राशि, वित्तीय राशि इस प्रकार दे कि कुछ हम मतलब अपना मतलब अभी तत्काल अपना भरण पोषण परिवार का चला सकें।
वहीं अब झूलाघाट के ये व्यापारी आने वाले समय को लेकर दुविधा में पड़ गए हैं और जिसको लेकर इन व्यापारियों ने झूलाघाट पुल के पास बैठकर अनशन शुरू कर दिया है। इन लोगों ने केंद्र सरकार और राज्य सरकार से गुहार लगाई है कि सरकार उनकी आर्थिक मदद करे। पंजाब केसरी टीवी के लिए पिथौरागढ़ से यशवंत मेहर की रिपोर्ट।